इस्टुडेंट्स मैं क्लास 12 की साइंस पढ़ाऊंगा फिजिक्स और केमेस्ट्री पढ़ाना शुरू करूंगा तो फिजिक्स भी माल लिजा अगर सुरू करना है सेकंड यर का तो जिन लोगोंने लागडाउन में इस समय ऐसा हुआ है कि जो बच्चे फरस्ट यर में उन्ह नहां पर हम यूनिट वेक्टर कहां पर लेंगे जीरो वेक्टर क्या होता है सब चीजे जाननी पढ़ेंगी सदिस के बारे में जोड़ना घटाना हलका चीज आनी चाहिए आपको तभी जागर के आप इन्समों का यूज कर पाओगे सेकंड यर में तो पहले हम फरस्ट यर सदिस पढ़ाने के बाद हम सेकंडियर फिजिक्स शुरू करेंगे और सेकंडियर केमेस्टी शुरू करेंगे और आपको चीजे अगर यह लगता है कि यह नहीं समझ में आ रहे तो आप तुरूंत हमसे बोल सकते हो कि सर आप यह चेप्टर हम को फरस्ट यर का पढ़ा संतल है समतल में गति का मतलब है जैसा इसके पहले आप लोगोंने जो भी पढ़ा था वह हम तो मैं यह को फैस्का जाता है और यह इस दिशा को प्लस मानता है ठीक है तो इस वाले दिशा को क्या मान सकता है माइनस मतलब यह कि जब दो ही दिशा आए है तो एक को प्लस और एक को माइनस मान करके हम ख़दम कर सकते हैं चीजें हमको अलग से कोई दिशा नहीं है तो अलग से कोई विनाम हमको में झनें लेकिन आगर ये जो और बॉड पर लगें गती करने शीम् ik तो यह जू सकता है जरूरी नहीं कि यह कि कि देख्शल की चला है में पूरा संतल में गती कर तो यहां पर अगर संतल में गति करें कोई पिंट तो कि किस दिशा में जा रहा है तो हर दिशा का एक हम कोई अलग से नाम देना पड़ेगा तो इसी चीज के लिए कि दिशा क्या है उसको बताने के लिए हमने सदिस का यूज करते हैं कर पाएंगे की सदिस के बारे में कि सदिस को हम क्या करते हैं आप दूसरी अदिस रास यह हो थी ने के लिए परिमाड की जरूरत होती है लेकिन दिशा की जरूरत नहीं होती है वे होती है अधिसरासिया अब देखो परिमाड का क्या मतलब है जैसे परिमाड का यह मतलब है मैं यह कहूं कि संख्यात्मक मान जैसे आप से कोई पूछे कि आपने आज दिन बर में कितना कहला कितनी दूरी जिस चली तो आपको होग हमने 5 kilometer चला आप ये नहीं बोलोगे आप ठीक है आप बोलोगे मिने Pass περι्णी में पाँ संखा प्र Valley कर दो ब्यक्त कर दे रहा जैसे ये कहाँ ध्यूक्हें प्र या 500 मेटर आपने चला मतलब यूनिट आपने यूज किया और संख्यात्मग मान दो चीजे यूज किया आपने अब दो चीजे यूज करने पर आपने बता दिया वह क्या है अधिसरासी लेकिन अगर आपको दिशा बतानी पर ती जैसे मैं जब सदीस आएगा तो डिटेल क्ल तुमाण था आप से पुछा जाएं कि इन डोनों में कितने डेग्री सेल्सियास समझ में आ रहे हैं तो 2 डीघ्री सेलसियास का क्या मतलब है आपने किया इन 49 में से से और से को क्या किया मतलब सिम्पल आपने अधिस को जोडने घटाने की तरीका वही है जो आप शुरू से क्लास पांच से या एक से जो करते आ रहे हो जोड़ना घटाना सिंपल है वही क्या होता है अदिस का तरीका जोड़ना घटाना गुणा वाक सभी चीज़ा सिंपल है जैसा आपने शुरू से करता है वैसे कर देना है आपको जैसे हम यह कहें कि अगर मालिजे कोई कोई पॉइ परिमाड होता है उनके साथ-साथ में एक चीज़ जानना होता है आपको यूनिट जरूरी होती है कोई भी फिजिक्स में कहीं भी बीना यूनिट के आप कुछ बोल नहीं सकते तो इसमें परिमाड के साथ-साथ यूनिट जरूरी होती है अनि केबल परिमाड और यूनिट कि दो चीज़ें चाहिए होती है अब आती है हमारी सदीष राओ स्भूह कि रखंटी है दूनों की जरूरत होती है अन्य सक्षा नैकि ऑप्राइसर के फिशा और सदीष होते हैं सदीष राशिया वे-राशिया होती है जो परिमाण के साथ दि हम इसमें जोड़ेंगे कि सदिश रासियां तिर्बुजिगे और समांतर्स चाहिभूस सम्बंधी योग की नियम का पालन करती है इसका ये मतलब हुआ की दो चीजा आगे पढ़ेंगे बस यह जाना है आपको सदिश राशिया क्या होती हैं जिनमें परिमाण दिशा दोनों की जरूरत हो और दोनों के साथ साथ योग स्मन्धि तिर्वुज का नियम और समांतर चतुर्वुज के नियमों का क्या करें पालन करें तो क्या कहलेंगे सदिस राषियां सदिस राशिया में क्या आती है विस्थापन आएगा बेग आएगा त्वरण आएगा ठीक है ऐसे चीज़ हैंगी हम यहां पर एक चीज यह समझते हैं कि जो विस्थापन होता है विस्थापन इनको हम किसमें रखते हैं बिस्थापन को हम रखते हैं किसमें सदिस में और जो हम इसको रखते हैं क्या बोलते हैं दूरी को दूरी को हम किसमें लगते हैं अदिस में रखते हैं तो हमें आपट चीजें यह बताना चाह रहे हैं कि विश्थापन किस तरीके से जो सदिस होता है और किस तरीके से जो दूरी होती है वो अदिस होती है इस चीज को जरह आप समझ लो ठीक है कुछ तो किलियर होना चाहिए ना फिंडा द ann get, देखो आप लोग एक हमने लेविश्थापन और एक हमने ले लेविश्थापन दूर एक चीज़ देखो, बेग को भी कोई सदीस कहा जाता है और यह जो चाल होती है इसको क्या कहा जाता है अदिस कहा जाता है ज़र असा चीजे समझ लोगे तो clear रहेंगे चीजे लेको विश्थापन क्या होता है विश्थापन का मतलग कि माल लिजिए कोई है ठीक है इस x पॉइंट से चला y तक चला ठीक है x पॉइंट से चला y तक च जो है यह इधार आ गया तो अगर देखा जाये सच में तो यह इक इनी दूरी चले मालिजे अ है यह ऐसी माल लेया और आजकंवें ढालोजे और वाहां हुला एक शुक्रता 12 पत की जो लंबाई होती है दूरी होती है 2 मीटर 3 मीटर 4 मीटर यहनि 4-7-7-2 कितना चला टोटर 9 मेटर 9 मीटर इसकी क्या हो जाएगी दूरी हो जाएगी लेंथ हो जाएगी लेकिन अगर हम पूछे भिस्थापन विस्थापन होता क्या है फ़र्स्ट पॉइंट जहाँ से आपने सुरू किया चलना। और लास्ट पॉइंट जहाँ पर आप रुकें ठीक है। इन दोनों के बीच की दूरी क्या होती है। विश्थापन how व्यज्ध सुरू यह ने तो गलेशन च्ला थी यह ज gli a लेकिन हमारा हो जाएगा विस्थाएग्स मैं तब हम आप से ऐसे सब्सक्राइब करिभा पर कैसे संसर लेकिसी ने पूचा आप और आप से चलना पर असे और लेकर किसी ने पूछा आपने कि वहाई कुल मिटर चला हम ने कर finge तो आप यहां पर आपने दिशा बताया जहां पर आपने इंडिकेट किया जहां पर आपने इसारा किया कि हम यहां से लास्ट पॉइंट कि इधर चले कि दूरी और यह बोला जाता है कि बेग और चाल यहां पर भीज यूज करके हम बेब को ला रहे हैं और भीजटापन कैसी रासी होती है सदिस रासी होती है इसके नाते वेग भी कैसी रासी होती है सदिस और चाल किसको हम यूज कर रहे हैं दूरी और समय तो दूरी कैसी रासी होती है अधिस रासी होती है समय कि तो कोई दिशा नहीं होती है ठीक है तो दूरी अधिस रासी है इसके नाते चाल कैसी रासी हो जाती कि अदिश राशी हो जाती है तो यहाँ पर हमने यह जाना कि अदिश और सदिश राशियां क्या होती है देखें आप लोग मेरा यह मतलब है कि बस घवडाना मत दीरे दीरे मैं पढ़ाऊंगा लेकिन समझ में आगी चीज़ अब हम पढ़ेंगे कि सदिश का बनता कैसे है सदिश को हम बनाते कैसे है आपने माली जैस जान लिया कि सदिश होता क्या है कि सदिश जो है परिमाड और तो सदिश बनाने के लिए जैसे माल लिजये कोई 3 किलो मीतर्र चला किसी Det deux तो हमने क्या किया ऐसा बना दिया यह लिकion कि दिखा दींटिश जीवाद हू परिमाड को मतलब संख्यात्माद कि दूरी इसको ब्यक्त करने का क्या तरीका यहीं है जैसे बल आप जानते हो बल क्या है दबाऊगे तो पता चलेगा कि इस एधर उतार हैं कि इस तोचना ही नहीं तो बल सबस्क्राइब करते हैं लेकिन अगर हम इसको सदिख के साथ अगर हम यूश करें सदिख इसके शाथ में लगा देटे हैं और ज़्यादा बेटर माना जाएगा इसको तो हम इसके उलतर क्या लगा देते हैं एक ऐसा लगा देते हैं तो क्या पता चलता है कि एक सदिस राशिया देखो पहले जो शुरू किया गया था वह कुछ मोटा ऐसे वहंडे तरीके से लिखा जाता है तो इसको यह बार-बार लिखना अगर आप लिखना हो फिर बार-बार आपको ऐसे हैंड बार वह क्या उजाता है सदिस हो जाते तो यह हमारा सदिस का बनना हुआ अब हम देखेंगे कि सदिस का एक चीज और देखो आप लोग सदिस का जोड़ना घटाना भी हम लोग और भी बाद में पढ़ेंगे पहले यह चीज हम देखते हैं कि समान सदिस क्या होते हैं अब की प्रकार सदिश के प्रकार में पहले हम देखेंगे समान सदिश या समस अधिस टिक है कि इसलान माली जह 2 सदिश हैं एक सदिश ऐसा है कुछ दे इस ऐसा है knowing सलला हमने का सद्श के उपर एक सद्श ले लिया कि यह क्या हो defined हमारा क्या पता चला वेक्टर विक्टर वेक्टर ठीश यह दोनों कब सद्श समान कहलां कि इनकी डिर्येक्शन कि वह परिमाड कि परिमाड दोने क्या हो बराबर रिक दोने की स contenens요 है ऐसे में दोनों की दिशा क्या है सेम है और दोनों के परिमार भी एक्जक्ट क्या है बराबर है लंबाई परिमार का मतलब लंबाई अगर दोनों की लंबाई भी बराबर दिशा भी बराबर एक दिशा में जा रहे तो दोनों क्या कहलाएंगे समान सदिस या समद सदिस कहल एक चीज या तो दिसा या तो परिमार बराबर ना हो तो वह क्या कहलाएंगे और समान जैसे हमारे यह है क्या है वेक्टर यह है और यह हम यहां पर बना दिए वेक्टर भी है इन दोनों में क्या है दिशा समान है लेकिन इसकी लंबाई इसकी लंबाई में क्या अंतर इसकी लंबाई क्या में इसकी लंबाई क्या है ज्यादा है तो एक ऐसे सदिस कह लेंगे और समान सदिस एक चीज और आप लोग देखो altra कर ले दिएक छीज और कि मर्स जैने एक सठी ऐसे ले लिया vector टीक है और निसली के से ले लिया vector ऒ ले लिया vector vector ab oss Pen in दोनने क्या आंतर है लंबाई तो हमने समान लिया लेकिन किसका आंतर अंतर का एक चीज ओर इसको हम बोल सकते हैं इसे समान सदिस यह आप कहलते हैं कि जब इन को फॉसरे के ऊपर रखो एक दूसरे के ऊपर रखो और संपाती होजाये समीन tapahti का मतलब सेम जैसे यह ठासें उसी के ऊपर दूसरा आजिसे जब लोग इचाही trends तो जब दोनों की दिशा अलग होगे उस समय क्या होगा और समान सदिश होगा और दोनों की लंबाई क्या है आपस्तिय में द्यान देना दिशा या परिमार दोनों में से कोई एक चीज अगर समान नहीं है तो वो कैसा सदिश होगा और समान सदिश होगा अब जो अगला है व सदिस एक चीज और भी है अगर मेरे पढ़ाने के तरीके में किसी तरीके कि आपको जैसे ज्यादा बोलने की या कुछ ऐसे बोलने की कोई लग रहा कि सदार होनी चाहिए तो आप कमेंट करके नीचे बता दो चाहिए बोर्ड में लिखार में किसी भी चीज में इस्थिती सदिस मतलब इस्थिती बताने वाले सदिस सिंपल सा जैसे मैं यह कहूं कि यह कोई पॉइंट है ठीक है यह कोई आदमी है और यहाँ पर कोई दो है मान ल बिष्ação कि आप से अने लोगों के बेच की दूरी है 300 Maja इन दोनों के बेच की दूरी कितनी है 300 So तो यह राम क्या कहाएगा कि यह जो स्याम है मुझे से 300 मीटर दूर मेरे दाय साइड में है यह क्या बता रहा है उसकी इस्थिती बता रहा है इस्थिती बताने का मतलब देखो इस्थिती सदिस बता रहा है इस्थिती भी बता है और दिशा भी बता है तभी तो सदिस होगा पिंदु की स्थिती बता रह भी अश्तिती में स्थिती बता इस स्थिति कँप्लीट बता रहती है तो वो किसी बिंदु की इस्थिती बताए मूल बिंदु के सापक्च जैसे मैं यह बोलू इस पॉइंट की इस्थिती बताए माल लो हमारे पास कोई दूसरा पॉइंट नहीं तो किसके सापक्च बत जैसे देखो यहां पर दो लोग थे इसको हम पूछे तो इसके सापक्च बोल यह कौन साक्ष होता है 1 साक्ष होता है यह मतलब viens li तो हम यहाँ पर यह कह रहा है कि माल लिजे एक पॉइंट हमने यहाँ पर लिया है पी है माल लिजे कोई हमारा ऐसे कोई पिंड है वो गती कर रहा है कुछ इस तरीके से ठीक है कुछ इस तरीके से कर रहा है और पी से कहां आ गया मजैनेस । इस पॉइंट पर आगये। यह ठीस पर आगया। यहां पर हम्नें क्या लेलिया। एक चीज देखते हैं लोग जरा इसको हम Upers लिख लेते हैं ताकि आसानी रहां manten daher, ज़रा सा समन झालेते हैं, यह를 Quindi सबस्क्राइब अब हम क्या करें इस पी की स्थिती हम यह पूछे आप खुड बताओ ना अगर इस पी की स्थिती पूछे तो कोई क्या बताएगा कहेगा यक्सवाई के बीच में कहां पर है उसकी दिशा क्या है तो दिशा के लिए आप जड़ा देखो तो इस मूल बिंदू से अगर इसको देखा दया है तो कुछ इस डिशा में है और इसक्यों बीच के धूरी क्या हो गि क्या होगी हमारी ओपी होगी हम उसको एक नया नाम देते हैं में पी को Call जो ओपी हमारा है वो क्या इस्थिति सदिस है और यह जो ओपी जो ओपी क्या है इस्थिति सदिस है और बता क्या रहा है यह बता क्या रहा है इससी पी की स्थिति किसके साफ एक्ष मूल बिंदु के साफ एक्ष इस्थिति और दिसा दोनों बता रहा है इसलिए ओपी क्या है सदिस रासी है तो और वो पी डैस एक चीज और हम ले लेते हैं यह पी डैस है तो इस पी डैस को अगर हम इस ओ से मिला दें और इसका एक पी पर हमने आर लिया तो पी डैस पर हमने क्या ले लिया आर डैस ले लिया अब इसको वेक्टर बना सकते हैं वेक्टर क्यों बना सकते है क्या कर रहा है दिशा और इस्तिति felर बता रहा हमने क्या किया है पर ओपीडैस इसको द्री देस हो इसको गार आर दाइस है यह इसको यह क्या है और इस्थिति सदिश क्या है है कि अगर इस lagi सकते हैं डेस का इस्थिति सदिस ठीक है अगर इसी को हम इसी को ऐसे ही लिखना चाहिए ओपी क्या है पी का इस्थिति सदिस क्या है पी का इस्थिति सदिस का मतलब कि वह मूल बिंदू से किस दिसा में जैसे मूल बिंदू है हम कोई यहां पर रखने कोई पॉइंट वह देखेंगे एक होगा अप मिलना एक और एक चीज और हमारा होता है स्थापन सदिस इसे में समझना है हमको विस्थापन सदिस क्या होता है ठीक है विस्ठापन सदिस क्या होता है जैसे देखो ये बिंड पी से ये जो पिंड चला है पी से पी डैस पर क्या है ठीक है ना विस्ठापन सदिस का मतलब जो विस्ठापन हुआ है उसी का सदिस तो पी से लेके पी डैस तक जो गती हो रही है इस गती के संगत हम इसको क्या की से संगत क्या है विस्थापन सदिस है विस्थापन सदिस है अब यह ऎनने और यह क्या है? अब यह स्थिती सथीघ्ञा एक सुझाए यह है यह है अमारा विष्थापन सर् specially टि आ unters 2011 मौन диकर गघ्ञान को पता चल बहुत है ऐसे गया इस चीज को ठीक है यह पिंद मारा आया ऐसे निकल गया तो यह जो हमने पॉइंट लिया यह क्या इस गती के संगत के आविस्था अपन सदिस है समझ में आरे इतनी चीज है कि आगे चलते हैं